भारत के चार सबसे बड़े नेता जो की पहले कुछ इस तरह दिखते थे भारत के चार सबसे बड़े नेताओं की सबसे पुरानी तस्वीरें जिनें आपने आज तक सायद ही देखी होगी जानेंगे इसी वीडियो में उससे पहले इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कर लो नमबर वन योगी आदित्यनाथ जी नमबर वन सीएम योगी के बचपन का नाम अजय था सीएम योगी के स्कूल के दिनों की तस्वीर नमबर वन योगी किसी घर के दरवाजे के बाहर बैठे हुए है इसमें मोधी किसी से बातें करते हुए दिख रहे है नमबर टू भारत भ्रमन से दो साल बाद लोटने के बाद नरेंद्र मोधी घर पर केवल सत्रा दिन रहे इसके बाद उन्होंने राष्ट्रिय स्वयम सेवक संग से जुडने का फैसला ले लिया और इसके लिए अहमदाबाद चले गए संगठन स्तर पर बहतर काम करने के लिए अटल बिहारी वाजपई नरेंद्र मोधी को काफी मानते थे नमबर फोर 1975 में जब ततकालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने देश में आपातकाल लगा दिया तब नरेंद्र मोधी संग में संगठन के कार्य को देखते थे उस वक्त उन्होंने आपातकाल के खिलाफ काफी लड़ाई लड़ी करीब दो साल तक नरेंद्र मोधी को पुलिस खोचती रही इस बीच वह अलग-अलग भेश में रहते थे सिक के रूप में उनकी ये तस्वीर उसी दौरान की है और नमबर थ्री पर राहुल गांधी जी नमबर वन इंदिरा गांधी अपनी बहू सोनिया गांधी पोते राहुल और पोती प्रियंका के साथ नमबर टू मा सोनिया गांधी की गोद में बच्चा राहुल गांधी नमबर थ्री जब सोनिया गांधी स्कूली बच्चों से बात चीत कर रही थी तो छोटे राहूल देख रहे नमबर फोर पर है सोनिया गांधी नमबर वन इस फाइल फोटो में सोनिया गांधी को उनके दिवंगत पती राजीव गांधी के साथ एक कारेक्रम में देखा जा सकता है नमबर टू नई दिल्ली में हवाई अड़े से विदेश यात्रा के लिए रवाना होने से पहले दिवंगत प्रधान मंत्री इंदिरा गांधी ने वरुन संजय गांधी को गर्म जोशी से गले लगाया नमबर थ्री सोनिया गांधी ने युबा राहुल गांधी को अपनी बाहों में पकड़ रखा नमबर फोर 21 मई 1903 तालन को नई दिल्ली में राजीव गांधी की पुन्य तिथी पर वीर भूमी पर श्रधांजली अर्पित करते हुए सोनिया गांधी उनके बेटे राहुल और बेटी प्रियंका दोस्तों आपके पसंदीदा नेता कोन से कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताना और साथ में ये भी बताना कि नेक्स्ट वीडियो किस पर हो चैनल पर नए हो तो चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कर लो